हे एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे गाइस। तो यहाँ पे Redmi Note 11T 5G के लिए फाइनली रोल आउट हो चुका है miui 14 का 0.1.0 का ऑफिशियल इंडियन Stable Update. मुझे डेली बेसिस पे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे यूजर्स के कि भाई हमारे लिए update Release नहीं हो रहा है, बट ये जो update है गाइस वो कुछ सिलेक्टेड यूजर मतलब पायलट यूजर के लिए रोल आउट किया गया है। तो एक से दो वीक के अंदर इसको पब्लिक रोल आउट कर दिया जाएगा। बट उससे पहले गाइस इसके रिगार्डिंग कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हैं जिसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए, जिससे आप लोग ये डिसाइड कर सकते हो कि क्या आपको इसे update करना चाहिए या नहीं, क्योंकि इसमें मैं आपको बता दूं कुछ इश्यूज भी हैं और कुछ अच्छी चीजें भी हैं। सबसे पहले आप लोगों को कुछ गुड न्यूज बता दूं, बट उससे पहले गाइस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो यार तो सब्सक्राइब कर दो ताकि इन फ्यूचर भी आपको ऐसी कमाल की वीडियोस देखने को मिलती रहे। और अगर आप लोगों को update अभी तक देखने को नहीं मिला है गाइस, कमेंट सेक्शन में बता देना मेरे को कमेंट करके कि भाई हमें update देखने को नहीं मिला है। देन नेक्स्ट वीक तक जब update आएगा देन उसके रिगार्डिंग गाइस मैं आपको इन्फॉर्मेशन अपने टेलीग्राम चैनल पे भी दे दूंगा और यूट्यूब के कम्युनिटी पोस्ट में भी। तो अब बात कर लेते हैं गाइस इस बार आपको क्या खास देखने को मिला है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो खास है वो है Android 13 का update. जी हाँ, आपको इसमें Android 13 का update देखने को मिला है, वो भी guys miui 14 based. That's why आप लोगों को वो सारे फीचर्स एक्सेस करने के ऑप्शन देखने को मिलते हैं। उसी के साथ इसमें आपको देखने को मिला है जुलाई का सिक्योरिटी पैच, जो कि अच्छी चीज है गाइस कि आपके फोन में जो बग फिक्सेस हैं वो काफी हद तक देखने को मिले हैं और आपको लेटेस्ट सिक्योरिटी पैचेस भी देखने को मिल रहे हैं। उसी के साथ एक और बहुत बड़ा चेंज इसमें देखने को मिला है जो कि एक पॉजिटिव साइड की तरफ डिनोट करता है और मुझे लगता है कि अपकमिंग डेज में बाकी Xiaomi डिवाइसेस में भी update आने वाला है, वो है मैसेज का। जी हाँ, मैसेज का update भी यहाँ पे रोल आउट कर दिया गया है, जो कि आप लोगों ने नोटिस किया होगा। तो जो ऑफिशियल Xiaomi की एपीके है मैसेज वाली, वो अब आपको देखने को मिल रही है। अपकमिंग डेज में मुझे लगता है कि फोन एपीके भी ये वापस ले आएंगे, जो कि एक अच्छी चीज होने वाली है। तो आप उसे एज अ डिफॉल्ट भी सेट कर सकते हो। उसके बाद बात करते हैं इसमें एक बुरी चीज के बारे में कि आपको जो कंट्रोल सेंटर है वो ग्रे देखने को मिल रहा है। जी हाँ, ये इशू बहुत हद तक देखने को मिल रहा है, बट आप इसे कैसे फिक्स कर सकते हो इसके ऊपर मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं, जो कि आप लोग चाहो तो जाके चेकआउट कर सकते हो। उसी के साथ मैं आपको बता दूं कि ये जो update है वो गाइस अर्ली स्टेज में ही है, तो अभी बग्स देखने को मिल सकते हैं। बाकी जो मेरे पास इंफॉर्मेशन पहुंची है उसमें तो अभी तक मुझे कंट्रोल सेंटर बग्स के बारे में पता लगा है। और खास फीचर की बात करें तो Android 13 के साथ अपग्रेड्स आपको देखने को मिल ही रहे हैं, तो आप लोगों को यहाँ पे सुपर फोल्डर का सपोर्ट भी देखने को मिल रहा है, जो कि मुझे पता है आप लोगों को जरूरत थी। बट जो सुपर आइकन्स हैं वो अभी तक देखने को नहीं मिल रहे हैं, जो कि मुझे Xiaomi की बहुत गलत बात लगती है कि भाई अगर आप लोगों ने फीचर्स देने ही नहीं होते तो इंट्रोड्यूस क्यों करते हो। miui 14 में बहुत जोर से बोला गया था कि भाई आप लोगों को ये फीचर्स मिलेंगे, बट स्टिल आपको वो फीचर्स देखने को नहीं मिल रहे, जो कि मुझे Xiaomi की बहुत ही गलत बात लग रही है। बट ओवरऑल गाइस ये update रोल आउट हो चुका है और ये गाइस बीटा फॉर्म में है, तो अभी मैं इसके लिंक्स आपको प्रोवाइड नहीं करूंगा, अदरवाइज आप लोग इंस्टॉल करके अपने फोन को क्रैश कर सकते हो। जैसे इसे पब्लिक स्टेबल में रोल आउट किया जाएगा, इसके ऑफिशियल ओटीए लिंक्स और रिकवरी रोम दोनों आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगी। बाकी गाइस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं डाल दूंगा अगर वो आ चुका है अभी तक तो, अगर आप लोग वीडियो को लेट देख रहे हो। अदरवाइज गाइस आप लोग अपना जो ऑफिशियल अपडेटर सेक्शन है miui का वो भी जाके चेकआउट कर सकते हो। हो सकता है गाइस आपके लिए update अवेलेबल हो, बट वो update गाइस आप लोग अपने रिस्क पे ही update करना, वरना आपको इश्यूज देखने को मिल सकते हैं।
बाकी गाइस इन फ्यूचर इसमें कोई भी चेंजेस आते हैं, कुछ भी नई फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं, तो उसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आप चाहो तो मेरे साथ शेयर कर सकते हो मेरे टेलीग्राम चैनल पे या ट्विटर पे। वीडियो स्क्रीन रिकॉर्डिंग डाल के एट द रेट tech Stoker मुझे टैग कर लेना ट्विटर पे या फिर टेलीग्राम पे, देन मुझ तक इन्फॉर्मेशन पहुंच जाएगी। अगर वो सीरियस हुई तो मैं Xiaomi को भी रेफर कर दूंगा और उसके ऊपर एक अलग वीडियो भी बनाऊंगा। बाकी आपके मन में इशू है कि क्या आपका फोन क्रैश होगा, तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि इस update को गाइस काफी तक स्टेबल बनाया गया है और यूजर के रिस्पॉन्स भी मुझ तक पहुंचे हैं, तो उन सभी ने बोला है कि अभी तक मेजर बग है कुछ, बट जो बहुत बड़ा बग होता है ना कि हाँ आपका फोन क्रैश होना या मदरबोर्ड डेड होना, वैसा इशू आपको देखने को नहीं मिल रहा है, जो कि अभी तक का एक बहुत ही पॉजिटिव साइन है। बाकी आपको update मिला या नहीं कमेंट सेक्शन में बता देना, और ऐसी और वीडियोस के लिए आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। So guys thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।